Hello my friends, welcome to my channel gardening at home. और आज टाइम है हमारे sunday garden update का और हमारे बिल्कुल स्प्रिंग गार्डन में बहुत ही प्यारे से ये पिटूनियाज ब्लूम कर रहे हैं और आपको बिल्कुल दिखाने वाली हूँ कि मेरे गार्डन में और कौन-कौन से फ्लावर प्लांट हैं जो इस समय फुल ब्लूमिंग पे हैं और कौन से प्लांट अब धीरे-धीरे फुल ब्लूमिंग पे आ रहे हैं। तो सबसे पहले तो ये हमारी पिटूनियाज हैं जो बहुत ही प्यारी ब्लूमिंग कर रहे हैं और देख रहे हैं आप हमारा ये सेंटर बहुत ही खूबसूरत व्यू आ रहा है और यहाँ पे बिल्कुल पिंक एंड वाइट कॉम्बिनेशन बिल्कुल हुआ है। और ये मैंने किया नहीं है अपने आप ही, ये सारे जो प्लांट मैंने लगाए थे तो कुछ वाइट निकल गए और कुछ जो है स्टार पिंक निकले हैं और कोई कलर यहाँ पे नज़र नहीं आ रहा पिंक और वाइट के अलावा। इसके बाद जो देखिए बीच में है हमारे डेंथस, ये भी बहुत ही प्यारी ब्लूमिंग पे हैं। तो ये सेंटर में मैंने सारे डेंथस लगाए थे जो बहुत ही अच्छी ब्लूमिंग कर रहे हैं। इसके बाद देखिए कॉर्नर्स में जो मैंने लगाए थे ना पिटूनिया और कुछ डेजी भी मैंने इसी में लगा दिए थे, तो वो भी अब धीरे धीरे ब्लूमिंग पे आ गए हैं। यहाँ पे तो कुछ जो डेजी हैं ये देखिए ये ब्लूमिंग करने लगे हैं, बहुत ही प्यारी और खूबसूरत व्यू से ये लुक आ रहा है हमारे सेंटर का। और backyard garden आज आपसे शेयर कर रही हूँ। तो देखिए बिल्कुल आ, कुछ इस तरीके से व्यू है। और अब चलते हैं अपने पेरेनियल प्लांट की ओर और क्यारियों की ओर, वो भी आपको दिखाऊंगी। साथ में जो हमारे फ्लावरिंग प्लांट हैं, हमारे सीजनल प्लांट, वो आपसे शेयर करूंगी। तो आगे चलते हैं, सबसे पहले आगे का व्यू आपसे शेयर कर लूं जो हमारे सीजनल प्लांट हैं उनकी ब्लूमिंग। तो इस समय बिल्कुल कलरफुल हो रखा है और धूप इतनी तेज़ हो रही है ना कि ऐसा लगता है कि ये प्लांट हमारे बहुत ही जल्द स्पेंड हो रहे हैं। तो यहाँ का सेंटर आपको दिखाती हूँ। देखिए आगे कुछ हमारे डेजी हैं, आगे ये डेंथस, कुछ हमारे मैरीगोल्ड और इसके जस्ट हमारे बगल में इम्पेशंस, ये भी बहुत ही प्यारी ब्लूमिंग पे हैं। देखिए ये सारे हमारे इम्पेशंस बहुत ही खूबसूरत से ब्लूम कर रहे हैं और इम्पेशंस के जस्ट इस साइड में हमारे ये डेजी बहुत ही प्यारी ब्लूमिंग और इसके साथ बीच में हमारे ये जाफरी वैरायटी वाले मैरीगोल्ड जो फुल ऑन ब्लूम पे हैं, बहुत ही प्यारा लुक आ रहा है। और बीच में हमारा पिटूनिया टावर, तो इस तरीके से ये सेंटर बहुत ही खूबसूरत व्यू आ रहा है। इसके बाद आते हैं इस साइड की ओर। तो इस साइड में आप देखेंगे हमारे पीछे की ओर प्यारे प्यारे से डेलिया बहुत ही प्यारी ब्लूमिंग पे आ गए हैं, डिफरेंट डिफरेंट कलर्स और खूबसूरत तो इतने लगते हैं ना ये डेलिया, पूरे इतने बड़े बड़े साइज़ के फ्लावर और सब में प्यारी ब्लूमिंग। देखिए सबका शेड और कलर अलग है और ये वाइट कलर डेलिया का स्पेशली मुझे बहुत पसंद है और मैं सोच रही थी कि कोई भी डेलिया में वाइट कलर नहीं आया, तो ये मिल गया मुझे वाइट। और ये देखिए, और ये कलर देखिए कितना वाइब्रेंट और कितना खूबसूरत है, मल्टीपेटल में कितना खूबसूरत व्यू।
और ये कलर की तो बात ही निराली है। देखिए ये दोनों सेम और एक एक प्लांट में देखिए पूरा बंच टू बंच फ्लावर आए हैं, तीन चार एक साथ। और ये बहुत ही खूबसूरत सा रेड कलर, बहुत ही प्यारा। और ये देखिए मैजेंटा में, और अगेन ये मैजेंटा, और इसमें तो कुछ फ्लावर्स ड्राई अप भी हो गए हैं और एक साथ छः सात फ्लावर खिले हैं, तो इनको भी आ, मुझे हटाना है जो ड्राई अप हो गए हैं। और उसके आगे नीचे की ओर देखें ये सारे हमारे पिटूनिया ब्लूमिंग पे आ गए हैं। कुछ में अब बर्डिंग जो है वो हो गई है, बिल्कुल खिलने के लिए रेडी हैं, और कुछ हमारे खिलने लगे हैं। ये सब में देखिए अभी बर्डिंग है, कुछ दिन में ये भी खिलने लगेंगे। और ये देखिए बहुत ही प्यारे से ये वाइट कलर के पिटूनियाज बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। तो देखिए, और उस साइड से इस साइड में आए तो ये हमारे कैलेंचोज, और सारे कैलेंचोज ऑरेंज और रेड कलर में हैं। मेरे वाइट वाले और येलो वाले पता नहीं कहाँ गए, हो सकता है वो डेड हो गए हों, लेकिन जितनी भी कटिंग्स मैंने लगाई थी वो सारे ऑरेंज और रेड में ही निकले हैं कुछ इस तरीके से। और ये हमारे कैलेंचोज की डिफरेंट वैरायटी है जिसमें येलो येलो फ्लावर खिलते हैं। और ये देखिए आगे ये दो दो रो जो है वो हमारे पिटूनियास का है इस साइड में। और इधर रहा हमारा फाउंटेन और ये सेंटर। और इस साइड में आते हैं तो यहाँ पे रखे हैं मैंने क्रिसेंथेमम कार्नेटम, सब में बर्डिंग आ गई है और कुछ दिन में ये भी बिल्कुल फ्लावर खिलने लगेंगे। और यहाँ पे हमारे प्यारे प्यारे से डॉग फ्लावर और डेजी, ये सारे बहुत ही प्यारी ब्लूमिंग। और उस साइड से इस साइड में आते हैं तो यहाँ पे भी देखिए हमारे ये सारे डेलिया डिफरेंट डिफरेंट कलर्स में बहुत ही प्यारी ब्लूमिंग। और जस्ट इसी के आगे ये हमारी मल्टी पेटल के स्टॉक, बहुत ही प्यारा स्टॉक का फ्लावर खिला है, ये देखिए पूरा। और ये सिंगल पेटल वाला लाइट पिंक, मैजेंटा, ये सारे स्टॉक हमारे हैं पीछे साइड में। और आगे के साइड में ये पिटूनिया है जो कुछ दिन में ब्लूमिंग करने लगेगा। और जस्ट इसी के आगे जो रो है हमारे आइस प्लांट की, तो आइस प्लांट भी आ गए हैं अपनी ब्लूमिंग पे, बहुत ही खूबसूरत। ये देखिए सारे ही आइस प्लांट बहुत ही प्यारे लग रहे हैं। और यहाँ पे हैं हमारे कुछ पैंजी, अगेन हमारे सारे आइस प्लांट। और जस्ट उसी के पीछे हमारे ये जीरेनियम की रो रखी है, तो इधर तो दो में नहीं है फ्लावरिंग, इधर रेड पिंक और ये भी कुछ फ्लावरिंग पे अभी नहीं आए हैं। और ये हमारा पिंक, और इधर रखे हैं हमारे सारे कैलेंडुला। तो कुछ इस तरीके से व्यू है हमारे ये सीजनल प्लांट्स का। साइड में हमारे सारे पेरेनियल प्लांट हैं, हमारे हिबिस्कस के आप देख रहे हैं बहुत ही प्यारी और बेहतरीन फ्लावरिंग हो रही है हमारे हिबिस्कस की। तो सारे ही पेरेनियल प्लांट्स को बिल्कुल प्रून करवा दिया था, पर ये एरिया मैंने छोड़ दिया था क्योंकि मैं सारे अगर प्रून करा देती तो फिर मुझे फ्लावरिंग जो है वो पूजा के लिए मुझे गुड़हल नहीं मिलता, तो ये मैंने छोड़ दिया था। और अब मैं बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा कि मैं इनकी प्रूनिंग कराऊं, क्योंकि इनमें इतनी सारी बर्डिंग हुई है, इतने सारे बर्ड्स निकले हैं ना, बिल्कुल फ्लावरिंग के लिए रेडी हैं। और मुझे बिल्कुल अगर मैं इनकी प्रून करा देती हूँ तो ये बर्ड जो है वो नहीं मिलेंगे। तो देखिए मन में लालच बिल्कुल आ गया है। तो अब क्या मैंने सोचा है कि मैं इनको बरसात के मौसम में प्रून करा दूँगी। उधर के एरिया की तो मैंने आ, सारे पेरेनियल प्लांट प्रून करा दिए हैं, बच्चा ये एरिया तो ये एरिया मैं बरसात में कराऊंगी, अभी नहीं कराऊंगी क्योंकि मुझे इनसे फ्लावरिंग चाहिए। और अब धीरे धीरे नवरात्रि भी आ रही हैं, तो अभी ये फ़िलहाल ऐसे ही रहने वाले हैं जंगल लुक। मुझे ए, कोई बात नहीं, कॉर्नर में है, फ्लावरिंग देते रहेंगे मुझे। और बरसात के मौसम में मैं इनकी प्रूनिंग करा दूंगी। और यहाँ पे हमारे तुलसा जी हैं और ये रहा हमारा सेंटर। और इधर आते हैं, यहाँ पे भी देखिए बिल्कुल इधर से एक व्यू दिखाती हूँ। तो कुछ इस तरीके का व्यू है। ऊपर हमारे टेरेस पे बहुत सारे हैंगिंग बास्केट में पिटूनियाज बहुत ही प्यारी ब्लूमिंग कर रहे हैं। और ये लाइन से हमारे कैलेंडुला और डेजी, यहाँ पे वाइट एंड येलो कॉम्बिनेशन बहुत ही खूबसूरत और वाइब्रेंट लग रहा है। ये देखिए ये सारे। और पीछे की ओर देखिए मेरे कुछ जो हाइब्रिड वाले हिबिस्कस होते हैं ना वो हैं, तो इनमें कल बहुत ही प्यारा सा रेड कलर का फ्लावर खिला था। और इसमें देखिए नीचे के साइड में एक बहुत ही प्यारा सा ऑरेंज फ्लावर खिला है और एक तो ये डेड भी हो गया, तो बहुत ही कॉर्नर में है, तो ये मैं पूजा के लिए ले भी नहीं पाती। और ये देखिए ये, और पीछे भी कुछ इस तरीके से हमारे ये चार गमले रखे हैं जो हाइब्रिड वाले हिबिस्कस हैं। और आगे ये हमारे कॉस्मोस, देखिए वाइट कलर की ब्लूमिंग, और ये सारे में बर्डिंग है जो अब ब्लूमिंग करेंगे। और आगे ये हमारे कैलेंडुला बहुत ही खूबसूरत, और ये हमारी बहुत ही प्यारे प्यारे से डेजी, देखिए कितना खूबसूरत व्यू आ रहा है। और सब में इतनी प्यारी ब्लूमिंग है ना, ये रो पूरा वहाँ तक गया है हमारे डेजी का। और ये हमारे टायर प्लांटर में हमारे पिटूनियाज बहुत ही खूबसूरत लुक दे रहे हैं। और आगे सारे कैलेंडुला। और ये देखिए ये हमारे जो क्रिसैंथेमम हैं ये अब ब्लूमिंग पे आए हैं और बहुत सारी बर्डिंग खिलने के लिए सब रेडी हैं। देखिए बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं। और कैलेंडुला भी इधर भी सब। और ये हमारा यूफोरबिया मिली रेड कलर का, और बुगेनविला भी ये वाइट और रेड सब ब्लूमिंग पे हैं इस समय। सब में मैंने बहुत ही अच्छे से फर्टिलाइज़र वगैरह ऐड कर दिया है अपने समर के प्लांट में। और उसके बाद इधर आते हैं तो यहाँ पे देखिए ये सारे जो बाई सीड्स मेरे डेलिया ग्रो हुए थे सिंगल पेटल वाले, वो सारे हैं जो मैंने सीड्स लगाए थे। पीछे कुछ हमारे रोजेज रखे हुए हैं जिनमें आपको बर्डिंग नज़र आ जाएगी। और ये सारी डेजी, सॉरी डेलिया, ये देखिए और कुछ यहाँ पे मैंने लगा दिए थे पॉपी के प्लांट। तो ये देखिए, ये सारे पॉपी हैं इधर पीछे की रो में, और एक ये हमारी देसी वैरायटी वाला गुलाब है बीच में, और पीछे सारे पॉपी हैं। और ये सारे हमारे हिबिस्कस जिनकी मैंने प्रूनिंग करा दी थी। अब देखिए सब में नई लीव्स और नई ग्रोथ नज़र आ रही है। और ये कनेर, ये देखिए सब में नई लीव्स जो है वो जनरेट हो गई हैं। तो बहुत ही अच्छी ब्लूमिंग पे आने वाले हैं धीरे धीरे ये सब में बर्डिंग हो जाएगी। और ये हमारे लैंड लोटस जिनकी मैंने हार्ड प्रूनिंग करा दी थी, नए नए लीव्स जो हैं इसमें भी आ गए हैं। और ये हमारा अपराजिता, सॉरी अपराजिता कह रही हूँ मैं, ये हमारा पारिजात, तो ये भी बहुत ही अच्छी ब्लूमिंग पे। और यहाँ पे ये देखिए हमारे मैरीगोल्ड, और ये सेल्फ सीडलिंग से ग्रो हो गया है हमारा मॉर्निंग ग्लोरी। तो कुछ इस तरीके से व्यू है हमारा। और उस साइड से इस साइड में आते हैं तो यहाँ पे भी देखिए बिल्कुल कुछ इस तरीके से हमारे हैंगिंग बास्केट में डेजी वगैरह लगे हुए हैं। और इधर आते हैं तो ये हमारे सारे पेरेनियल प्लांट के साथ साथ यहाँ पे भी मैंने वही हमारे सीड्स जो ग्रो किए थे मैंने डेलिया वगैरह के, वो हैं फ्लावरिंग पे आ गए हैं। और आगे सारे मेरे मैरीगोल्ड लगा दिए थे, तो ये देखिए सारे मैरीगोल्ड यहाँ पे हमारे सारे मैरीगोल्ड और यहाँ पे सारे हमारे एनुअल क्रिसेंथेमम बहुत ही प्यारी ब्लूमिंग पे हमारे सारे एनुअल क्रिसेंथेमम आ गए हैं। और हमारे मैरीगोल्ड भी बहुत ही प्यारी ब्लूमिंग पे आ गए हैं। ये देखिए सारे हमारे एनुअल क्रिसेंथेमम। और ये हमारे हॉली हॉक बिल्कुल बर्डिंग लेके रेडी हो गए हैं फ्लावरिंग के लिए। आगे आगे हमारे सारे डेलिया लगे हुए हैं। यहाँ पे भी अगेन डेलिया और डेलिया के साथ पीछे हमारे सारे एनुअल क्रिसेंथेमम जो ब्लूमिंग पे आ गए हैं। कुछ हॉलीहॉक भी हैं जो धीरे धीरे ब्लूमिंग पे आ जाएंगे। तो मेरे जितने भी सीड्स रेडी थे वो सब मैंने आगे डेलिया लगे हुए हैं, पीछे हॉलीहॉक और हमारे एनुअल क्रिसेंथेमम लगे हुए हैं। तो ये सब बिल्कुल ब्लूमिंग कर रहे हैं। आगे देखिए कुछ हमारे ये अफ्रीकन डेजी और ये हमारे डेलिया, ये सब ब्लूमिंग पे बहुत ही प्यारा और खूबसूरत व्यू, ये देखिए। और यहाँ पे भी ये बाई कटिंग जो मैंने सीड्स लगाए थे अपने बाई कटिंग से ग्रो किए हैं, ये हमारे डेलिया और ये हमारे पपीता। तो कुछ इस तरीके का व्यू है हमारे गार्डन का। टेरेस पे चलते चलते यहाँ पे हैंगिंग बास्केट में लगाए हुए हैं मैंने नेस्ट्रेशियम, और ये भी बहुत ही प्यारी ब्लूमिंग पे हैं। और ऊपर चलते हैं अपनी पिटूनियास की ओर। तो देखिए आ गए टेरेस पे और यहाँ पे भी हमारे ये सारे हैंगिंग बास्केट में पिटूनियास बहुत ही प्यारी ब्लूमिंग पे आ गए हैं। तो देखिए बिल्कुल बहुत सारे फ्लावर्स डेली बेसिस पे स्पेंड हो रहे हैं।
क्योंकि धूप जो है वो बहुत ही तेज़ होने लगी है और मैं टेरेस पे जल्दी आ भी नहीं पाती हूँ। तो ये देखिए इस तरीके से ये सब हाल चाल है हमारे गार्डन का और ऊपर से कुछ इस तरीके का व्यू है हमारे backyard garden का। तो आई होप आप लोगों को पसंद आया होगा हमारा ये backyard garden. तो चलिए फिर मिलूंगी आप लोगों से नए वीडियो में नए टॉपिक और कोई नए इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए thanks for watching and happy gardening to all of your friends. Bye.